दोस्तो एक होर वीडियो रिपोर्ट लाएक हाजरा चैनल रितेश लखी अनप्लग्ट संडे दा दीन है वीकेंड दे मौके ते मैं सिलसला बीते हफ्ते तो शुरू किता अपने व्यक्तिकत तजर्बे जो की बतार पत्रकार मैं अलागला कावरिजिस कीती हैं उन्हानों मैं संजा करता है कुछ ऐसे केस जीडे की नापो लणवाले हुन्दे ने या जो की याद रखन वाले या फिर थोटे ना संजे करन लाइक मैं मैं है मैसूस करता है मैं उस्टो थोटे सामने लेकराना हैं तो उसे ही लड़ी दे रहत बीते हफते में सिर्वन जी सिंग मान सावदा केस ले आया सी देश्टरोधा मुकदमा जिस भीच की मेवीक पाटी मैंनू बनना पया या मैंनू बनाता गया एक पुरा मामला है एक पुरा अपराधिक मामला देख बहुत वड़ी अपराधिक साज़िश इसनू मैं बताओर पत्रकार कवर किता आज तो तकरीबां तेन साथे तिन साल पहला देख दो ऐसीं कवरिजेज रही हैं जो की मेंनों अपने करियर देविच मान महसूस करवाँ क्योंकि जिस तरीके नाल साजश करतावा ने ऐसी कुड़ी की बीच फसाया सी जिस विच उता निकलना बहुत ऑखा सी ते उस दे नाल खड़े हुन वाला सब तो वड़ी गाला कोई नी सी लेकिन उस दे बेटे ने मेरे तक पहुंच किती ते उना दे वकील साब दी बदाला तो बेटा मेरे तक पहुंच जाते मैं जड़ो केस नो कोख्या समझा मैंनों लगा भी मदद किती जा सकती है हलांकि यो केस दे विचे कवर करना कोई सोखा नहीं सी क्योंकि जड़ो मैं पूरी वेरवास हांजा करांगा तुसी खुद मैसूस करूंगे भी बहुत वक्रे हा जान दे ने अपने दोस्त भी जड़े हैंगे ने ओवी नजरां फेर लन दे हैंगे इस तरीके दे हलात उस व्यक्ति दे नाल सान सो अजी है एडवर्स सरकंस्टांसिस दे विच यानि की ओकड़ पर हलाता दे विच कदे भी जे कोई छोटी मोटी मदद या रसद भी किसी क वाटर जो जे किसी नों मिल जावे तो उस दे विच भी समरथा हों दिया उना हलाता नों बदल के राख देंड दी तो ऐसी ही केस ते ऐसे ही के शक्स बारे मत उन्हों आज जानू करावांगा एपकुरी कटना करम जुड़दा है जिले मोगे दिनल जिला मोगा पिंड खोस कोटला मोगे दा जिते की एक शक्सन वीर सिंग ना दे ए मेरी जिंदगी दी कैसी कवरेज है जिस होते कि मैंनू हमेशा मैं पहले जिकर किता मान रहा है ते आणवाले समय वीच भी रहेगा क्योंकि वाकी मैंनू लगा कि पत्रकारिता करना एक वकरी गाल है लेकिन किसी दी मदद कर पाणा ओ दे विच जो सुकून या जो संतुष्टी मैंनू केस दे विच खास करके उस शक्स दे उस मुसीबत दे विच निकलन तो बाद मिली ओ बहुत काटवाद ही मिल दी है आजवी मेंनल राप्ते दे विच हैगे ने ओ शक्स वीर सिंग जो की खोसा कोटला दे पिंड दे वसनीखन इना दी उमर तकरीबन पहेंट साल दे आसपास दस्ती जान दे सी रिटायर हो चुके सी रिटायर होंतो बाद फौस तो रिटायर होंतो बाद पंजाब सरकार ने एक मोहिम शुरू किती सी कैप्टन अमरेंदर सिंग दी दो हजार स्टारावी जदो सरक पिंडा दे विजड़े विकास कारज होने है गेने वक वक उसारी दे काम है गेने होर ऐसे बहुत लोग पलाई दे काम होंते ने जिना विच बहुत वड़े पंदर दी जड़ी गरांट है लखा लखार रुपे दी गरांट पिंडा नो दित्ती जानी होंती है ओ जड़ी ग इना फंड़ना दी दुरवर्तों कर देने, अक्सर ओही जड़ी जड़ी इनसान दी पुरानिक लालच दी फितरत है, प्रष्टाचार दी फितरत है, प्रष्टहोन दी फितरत है, उसे तहत खर्चे जड़े कीते जान देने, उना दी विच्चो खर्चे काट करके गरकाई जावे पैसे दी दुरवर्तों कटाई जावे थे पैसे दा इस्तेमाल जड़ा है और सही पासे लगए यानि कि जे पेंडू विकास ली पैसा सरकार वनों ऐलोकेट किता गया है किसी भी पंचायत नुता उस दा जड़ा खर्च है और उसे पासे होए गल्त पासे या निजी व्यक्तियां दे, लोग का दे, पंचा सर पंचा दे, हाथवे चो ना लगे. इसी मनोरत देनाल कैप्टन अमरिंदर सिंग होना वल्लों एक स्कीम लाउंच किती गे सी, इन फाक्ट प्रोजेक्ट सी, जिसे अनाग दिता गया सी, G.O.G. कहनेडे, गार्जियन्ज ओफ गावर्निंजा, मतलब सी भी सडी suggesting of governance दे, इससारे लोग रेंटायर फौजीयां दे रायंक्से चो लॉयदु लेगे, क्युँख्टन अमरिंदर सिंग इका रेंटायर फौजी ने नालसलाकार जेड़ होना दे लेटिनेंट जनरल रिटायर्ट शेरगिल है गिने, ओना वोलों स्कीम उलिक की गई थे, पूरी स्कीम नूँ एक बहुत ही फैनफेर देना लॉंच किता गया, गार्जन अफ गार्डियन्स जेडी स्कीम सी, ते सूपे पार देविच हजारादी गिन्टी देविच ऐसे लोका किता गया, जो कि सापका फॉजी सन, फॉज तो रिटायर्ड होके आये सन, ते उनों गार्जन अफ गार्जन अफ गावननेंस दे तौर ते उनों परती करता गया, एक औरेरी आउदा सी, कुछ ज़्यादा है देविच तरंखाव अगयरा था, कोई ज़्यादा इंतिजामा ज़्याद होते हों फंडा दे रूपिच आंधिया सन, गरांटा आंधिया सन, उना दे विच कोई वी तांदली ना होवे, तो उसे तहत वीर सिंग खोसा कोटला पिंडदा रहन वाला सी, वसनीक सी, फॉज तो रुटायर सी, उसनों भी गार्जन अफ गार्जन चोन लया ग करदा सी, उसे नाल होदे जड़ी होर कमेटी हों दी सी, गुर्देव सिंग, करनायल सिंग या होर कुछ लोग सान, ओ सारे फंडा दी जड़ी वर्तों सी, ओ सही तरीके नाल नहीं कर रहे सान, खुद भी बहुत वीर सिंग एक्टिव सी, पिंड दे समोईक पद्यते जिनने भी होनवाले फंक्शन सी, नौजवाना, बच्चेया नूँ स्पोर्ट्स दियां, कितना वंड़न तो लेके, हर उस एक्टिविटी दे विच डाइटा देन दे विच वीर सिंग दी बड़ी एहम पुमिका सी, इदा इमानदार जड़ा इखलाख सी, या कह लिए किसाब का होनदे नाते, एक डिसिप्लन वी सी, ओ सारी गल्ला माता, ओ सारे जड़े गोनसान, जो की एक अच्छे निगरान होन दी चाहे दे होनदे ने, ओ वीर सिंग दे विच मौजूद सान, लेकिन ए साब कुछ खटक रहा सी गा, जगरूप सिंग सर पांच जड़ा सी पिंड़ा जा रहा है, जिस विच की जिनना खर्चा आया लागपाग, 18 लाख दे आसपास दखाया गया, जैदों की 4-5 लाख की खर्च किता गया, ऐसी बहुत से काम हो रहे सान, जिस दे विच की लखा रुपे दी तांदली जड़ी है, पिंड़ दे पदर ते हो रही सी, होर भी पिं समझाया गया, तमकाया भी गया भी तू अपनी खरकतां तो बाज आजा, खामखा जेडी शिकायत बाजी है, पंचायतां दे खिलाब करनी बंद करते, लेकिन वीर सिंग अपने असूलना ता पका सी ते ओड़ डटे रहा, उस पंचायत दे सामने भी ते सरपंचा दे सामने लेदे के पूरा मामला विजिलन्स नो भी उसने शिकायत करती ते डरे पैदा हो गया भी, जे पूरे मामला देक निपक जांच हो गई ता सारे ते सारे फास जानगे, यानि की पंचायत फास जाएगी, सरपांच फास जाएगा, तो सरपंच ने थे होर सारे पिंड दे लोक लेकिन वीर सिंग दा मुकाबला सामने पंचैत दे नल हो रहा सी लेकिन पंचैत ने इदे लिए एक वखरा प्लान तियार किता थे वीर सिंग नो किमे कडिकीच फसाना है उसलिए उनना ने एक बहुत ही अलग किसम दा केस तियार किता एक चिरी साजी सी जड़ा शडेंतर कोपरेट कर दिये जिनाता की काम हुंदा है किसी भी विक्टम नो यानि कि किसी भी निशाने नो हनी ट्रैप करना हनी ट्रैप ना मतलब तुसी सारे समझ देवी एक बेसिकली एक महिला नो पेज के ते उस नो अपने हुसंदे जाल दे विच फसा के अपने विक्टम या बाद विक्टम ते रिपोर्ट करन नशर करन अबाद मेरे को लैसी फीडबक मिली अलागी ओलागं तक लोका ने निशान दे भी किती अधने मुबाइल नंबर तक घरन जो कि इस गोरक तन दे विच शामल संट जो कि अपने श किरीर वर्त करके हैं अपने साजी देता है ते लोका użyणों पैसा उन्हानों देता जान दा सी ओ फिर संपरक साध्यां सन अलो नो के नल किसी भी तरीक के नल हालात नो इस महारे ले आता जान दा सी ओ महिलादे नल शरीरिक जड़े संबंध है ओ किसी ना किसी विक्टम दे हों ते उस तो बाद उसनों ब्ल लड़की नौजवान सी ते बहुत ही खुबसूरत है महिला सी क्योंकि इस दा बाद दे विडियोग्राफी भी जड़ी है तो इस महिला जड़ी जस्बीर कौर ने अपने हुसंद जाल दे विच वीर सिंग नू फसाल या यानि कि वीर सिंग जो की रिटायर सी उस दी पतनी द इक दना वीर परताब सी ते एक खोर बेटा सी लेकिन उन्हें पतनी दी मौत हो चुकी सी ते जिंदगी दे विच ओदे वी एक एकला पन सी तो वीर सिंग उस महिला जस्बीर कौर दे खुसंद जाल विच कह लिए या फिर उस दियां अदामा दे जाल विच फस गया दोवा ने जिस दौरान इना दे शरीरिक संबंद स्थापत हुए एक म्यूच्वल ते कंसेंश्वल रिलेशनशिप सी इस दे विच आपस दे जड़े संबंद स्थापत हुए सी एक महिला दी मर्जी दे नाल हुए सी कोई वी वादा या कोई वी ऐसा लारा जड़ा सी ओ वीर नो अपने चंगुल दे विच पसा लिया ते उस दो बाद सैनिक रेस्थाउस दे विच उस दे नाल शरीरिक जड़े संबंद सी ओ स्थापत हुए लेकिन वीर सिंग ली अफ़ी जिंदगी दा साथ तो वड़ा जड़ा शौक या चटका हुंदा है ओ इस कटना तो तकरीब कि जस्वीर कौर नाधिक महिला वलनों बलतकार दे जड़े दूशन हैगे ने ओ वीर सिंग दे लगाते गए हुंदेने तो एक टिपिकल तरीक है हनी ट्राइब करन दा लोकानों ब्लाक मेल करन दा एक गोरक तंदा भी है ते बहुत सी महिलामा जो की शरीरिक तंदा या दे जोखिम पर या काम भी है क्योंकि इस बाद दे विच मुकदमे बाजी ते दुश्मिनी ता सामना तो नों करना पेंदा है लेकिन बहुत सी हैं महिलामा जो की अपनी मजबूरी वश शरीर दे या शरीर वेचन दे अपने तंदे दे विच लगियां हुई या ने देवपार पंजाब दे विच सनलिथ है गिया ने ओ अजीहे जोखिम उठालें दिया ने ते ऐसे कई गैंग जिमें पहला जिकर कर चुका है पंजाब दे विच भी ऑपरेट कर दे रहे ने सो एजड़ी महिला सी एग्जाटली एग्जाटली एनी कैसा थे कोई बहुत वड़ा गिरो सी लेकिन इस देनाल कुछ होर ऐसी हैं महिलावा सान जो की इनू इस तरीके दे कामदवान दियां सान ते जिस तरीके दे खुला से बाद दे विच होए उस तो एस थापत थे जेल विच पाता जान दा है पेंड़ दे विच उस दी काफी जादा बदनामी हो चुकी हों दिया है एक बुजर्गता है ही या सी ही लेकिन ओपेंड़ दे विच एक बहुत चंगे एखलाक दे इंसाना वज्जों जाना है जाना सी बहुत चंगा एखलाक रखन वाला एक मन लेकिन वीर सिंग देनाल भी यही हुए पहला तब पिंड़ दे वी चुछ दी काफी वजीखत हुई एक चंगे इखलाक दे मनुख वज्यों उस तूं जाना है जाना सी एक चेरिटेबल ऑगनाइजेशन या बहुत ही काम उसने करने बहुत ही बच्चे आना पड़ा करना ले लेकिन वीर सिंग तो गलतीता हुई हुँँदी है उस महिला जस्वीर देनाल ओ रया हुँदा एक राद उसने बिताई हुँदी है सिरीडिक संबन स्ताफ़त हुए हुँदेने जेल देविच वीर सिंग नू डाकता जाता है जित्थे कई महीने अपनी जिंदगी दे जेल देविच कट दा है वीर सिंग ले समसाब तो बड़ी चुनौती दा सी कित्थे ओ अपने पिंड दे लोकां दे खिलाफ जो की प्रस्टाचार कर रहे सन खुल लम-खुला सरकारी फंड़ा दी दूरवर्तों कर रहे सन गबन कर रहे सन उनना दे खिलाफ ओ शिकायतां लेके कुमदा सी साफ शुतरी छभीदा करिदार सी त रहूं कुछी दिना दे ग्याप दे विच ओ एक बहुत वड़ा करिमिनल बान जान दा है एक बलतकारी बान जान दा है जेल दे विच्छी दे भीन बहुत मड़ा बतीरा कि ता जन पा लेके वीर सिंग दा जड़ा सिर देविच जड़ी स्वास ही ओ लगपक उस दी जिंदगी दे अखिरी पड़ा देविच पैचुक की सी ते हुन किसी नों कोई आस नजर नहीं आ रही सी लेकिन एस दोना उसना बेटा वीर परताप उठदा है वीर परताप बारों जो की बार फिलिपाइन्स देव विच उथों वापस आंदा है थे उसनों जड़ों पूरे केश दा समझ भी चांदी है थे अपने पिता दी बेला उस थानक अडालता मिच लांदे ने जो की अडालता वलनों रिजेक्ट करती है जांदी है ने इस तो बाद मामला हाई कोड पहुंच दाया हाई कोड़ दे विच भी काफी समझ अपने पिता दी बेल दी जड़ी सुनवाई यो चल दी रहन दी है लेकिन अडालता समझ लहरी हैं हूंदिया ने बहुत सौकी बेल नहीं मिल रही हूंदी कोगी बलट कारदे मामलां वीच असी वेक्चा है भी बहुत से केसिज हैगें ने बहुत सैसे बेटा सी वीर परताप जिसदा ना सी वीर परताप जड़ा सी ओ अपने वकील सरदार अर्षदीप सिंग बराड होना देनाल मेरे समपर्क विच आनता है क्योंकि मैं होना देनाले विच न्यूज 18 दा अपर तरकार सी मैं उदेली काम करदा सी बेटा जड़ा वीर परताप है वकील साब नो लाकिया आना है को वकील साब ने पहला कुछ होर चैनल ना नो भी इस सारी पूरी कटना देना जानू करान दी कोशिश किती हलात बारे दस है लेकिन कोई ज़्यादा किसने इंटरस नहीं दिखाया इवन पहले पदरते मैं नो भी लगए एक नॉर्मल बलतकारता केस है जिस विच की शायद वदीकी होई है क्योंकि मैं समझदा सी भी बलतकारते जारत तर जड़े मामले होंदेने चूटे ही होंदेने शिकायता चूटी होंदेने बात दे विच कॉंप्रोमाइज हो जान देने या फिर उस सारी गला माता हो देने लेकिन इस केस दे विच वकील साब ने जदो मैंनो सरक्मस्तांसिस दसे वीर परताब नो लाएके मेरे दफतर दे विच बैठके मैं उनने पूरी गालवा सूनी थे वीर परताब ने मैंनो कुछ ऐसी वीडियो फूटजिस दिखाईयां जो कि उसने उस महिला जसबीर कॉर दियां बढाईयां सन मैं हरान सी वीडियो फूटजिस देखके मैं उस दे विच पुछ है विच जसबीर कॉर थोड़े राप्ते दे विच के में क्योंकि यह थोड़े तो इश्मन है इनने थोड़े पीता दे खिलाफ एड़ा एक केस कर रख्या है उसने दस्या भी इस महिला नो मैं नहीं पता लगन दिता भी मैं वीर सिंग दा बेटा हाँ लेकिन मैं इस दिना संपर्क स्थाफ़त किता थे यह मेरना गालबाद दे विच है ते मैं अधी कई रिकॉर्डिंग्स थो नो दखा सकता है लेकिन इस नो नो नमे सी दे तो पूरी कालबाद नो कारना पैना थे तुसी उनना ने इन फैक्ट ऐसे अपने मुबाइल दे विच आप दखाई जो की एक कैंडिड आप सी जो की शूट करदा है स्टिंग टाइप जिना स्पाई कैम जिस नो कहने हाँ मुबाइल दे वे ची शूट करदा है तो उसने का भी मै इस ते जरीए नो रिकॉर्ड किता है तो मैं का भी तुसी दबारा जाओ जाओ इस महिला थ क्योंकि आसी एकसेस नहीं कार सकती शी नो ना इसी चांदे सान उस महिला देनाल उनाने बिस्तर दे बनाई सी, बिस्तर दे दोंए लेटे होई सां दे दोंए बैठके आपस दे विच गालबात कार रहे से, तो काफी लंबी चौड़ी ओ गालबात हुई, मैं हरान सी भी बहुत एक प्रोफेशनल तरीके नाल वीर परताप बनान दे विच का पशी है इसलिए वीर परताप सिंग नो तो उसने इस महिला देनाल वो पूरी रिकॉर्डिंग किती तो इस रिकॉर्डिंग दे विच गालबात सी बहुत ही जादा दिलचस्प सी, जस्वीर कौर नो वीर परताप काफी हाथ खुल के बोलन लई या बुलवान दे विच काम पाणी बनाई वी हो देकुल पैहा बहुत है ते अब मैं उसमें कैसी महिला दी तलास कर रहा है जड़ी कि उसनो फ्रेम कर सके इसनो कैंदे सी अपनी पाशा दे विचे गेम लाणा यानि कि ओधी गेम लाणियां सी गेम लाणा मतलब ही हुंदा सी उसनो सी सेट अप करना है ट्रैप करना है हनी ट्रैप करना बेसिक्ली सो ओ गेम लाण दा पूरा उसने पूरा शने प्लान सी जसवीर को हुष दना संग्या गेता थे जसवीर को होर ने हम वी पारती लेकिन अपना वीर परतापस से इसने का नहीं यह तेरे व算दी गाल निहीं लाग धी क्योंकि तू तो नहीं हैं, तो कच्छी हैं, तेनुन नहीं चीजां बारे पता, कालनू तो एब ड़े मामलें वीच तू फास सकती हैं, तू रेण दे तेरे वस्दा नहीं है, जसबीर को और होर भी टैश दे भी चाहिए ते, उसनों भी लगया भी मेरी गहरत दे उतते सवाल भी है, ते मे आप दे जरएए उस स्पाई कैम दे जरीए तो सारी गण्बाते रिकॉивать हो रही सी ओर रिकॉर्डिंग हो गई इस रिकॉरडिंग हो तो बाद इस पूरी प्लैनिंग दोज़ा ने तियार कर ली थे अपने ऐको फर्जी एयर फिक्शनल ज हुए तो पुरा प्लैन तो पूरी रिपोर्ट शी उस भी चसी सारी दे सारी कहाणी बेन किती उसारी आफईया ना दखाईया पुलिस दे वर्जन बगारा सब कुछ तलाय दे के सी अद्दे गहंटे दे एक रिपोर्ट बना के चलाती ओर रिपोर्ट चलन तो बाद एक बहुत वड़े लेवल दी तर कर रहे हों देने तो अजी है एक होर्स्टिंग ऑपरेशन वी उस दरान उस लड़के ने कार रहा है सी जिस वीच की उत्थे दा एक जड़ा एसाई लेवल दा अफसर सी गड़ी दे विच वैट के उसने करीबन दास-पंदरा हजार का उस तो ले आते ओ वी सारा जड़ा सी अजी होना दे थलडे लोका ने फिकर कीती वी थलडे जड़े गवर्णर ऑफ गार्जन ने होना दा जमीन ते हाल की हो रहा है तिक कि में जड़ों तुसी पूरे सिस्टम देना एक माफिया देना एक प्रष्ट पंचैता देना जड़ों तुसी मुकदमे बाजी या चगड वी माडा किता जाना है हलाकि अदालताने बात दे वीच थापत करना या इस जीनू अनों बरी करना होंता है लेकिन उस दरान जेलना दे वीच जो ना दी बहुत दूरदशा जड़ी है वो किती जान दिया सब तो हीन पावना दे ना 346 दे जड़े केसि आन देने सारे जेल वीरपाल देनाल भी बहुत सी फजी है जेल दे विच हो चुकी सी थोड़े जे बुजुर्ग सी तांग करके उनाल थोड़ी वदीकी काट हुई लेकिन फेर वी उन्हों बहुत जादा संताप पोगना पया जेल दे विच रहके वी इस पूरे मामले दे चल दे हुआ है लेकिन परिम उसी पासे दी ख़बर चलाती है ये सारी इंगल्ना बाता होई है लेकिन अपने ख़बर ते कायं से मैं क्या सी वी तुसी जाओ थे अननना दे वर्जन लेखके एवन असी इस रिपोर्ट दे वीच भी उनना दे जड़े वर्जन सान उनना नों चलाया सी मामले वाद करता सी रेप दी एलाजिट विक्टम सी उसने अपने जड़े बयान सन वो बदले क्योंकि वो कब रा गई सी इस तो बात मामले था दबाप पै गया उसनों यह लगा भी हुन मैं फास जांगी हलांकि पिंडवाले ने या ओ सरपंच या पंचायत ते जड़े मेंबर जो कि इस पूरी साज़िश दे विक्टम सान उना ने इस महिला दे काफी दबापान दी कोशिश किती लेकिन लेगे जड़े के जड़ी वीर परताब दे नाल शामल होगी वीर परताब ने क्या भी हुन तू फसेंगी थे इस केस दे विच ते नू सजावा होन गया महिला डर गी थे जसवीर कोरने जाके पूलिस दे सामने सच बयान कारता बाद दे विच पूलिस दे मेजिस्ट्रेट दे के बयान दुआए क्योंकि रेब दे अकसर मामला दे विच पूलिस दे सामने दिते के जड़े बयान होन दे ने उना उते शक ते शंके रहन दे ने अदालता भी मान द दे दबाहेट आके उस ते विचे उनने उस सारे लोकान ना लेया उसर पांच जगरूप सिंग ते उस सारे लोकान दी गालबाद किती भी उनना दे तक्के चड़के या उनना वननों फैदे पुचाए जान दे वादे किते गए साने क्या गैसी कुछ लखा रुपय ते नो द दे सामने उस ते जड़े बयान सी उपके बयान दर्ज कराएगा जिस तो बाद अदालत ने उस F.I.R. नो कैंसल कारता सो वीर सिंग अदालत दे विच निकलन दे विच काम्याब होए उस रिपोर्ट जो किसी नशर किती सी उस ता बहुत वड़ा आसर होया सी का पुलस ने अपना काम किता उस तो बाद पुलिस ने महामले दी कोक किती सी ओ एविडेंसिज ओना कुलसान लेकिन ओ एविडेंसिज नो अदालत दे विच वर्तन दी लोड ही नहीं पई उस तिंग ऑपरेशन नो जादा अदार बनां दी लोड इस वासते नहीं पई क्योंकि खुद ज शुराद दे विच पंजाब दे विच पंचैती चोणा हुई हैं ते मैंनो अचाना कि एक दिन वीडियो आंदा है या फोन कॉल आंदा है जिस विच की वीर सिंग मेरे नहीं गाल करते ने ते वीर सिंग ने दस्याजी की मैं हुन पिंडदा सर पांच चोण लागया हां ओ वीडियो मैंनों पेज जाएक है जिस विच के उना दे गले विच पिंडबाले ने हार पारे सान तोल्ट मक्का हो रहा सी वीर सिंग कदे भी सर पांच नहीं सी बनना चांदा आज भी सर पांच बनना नहीं चांदा लेकिन ओता अपना गारजना और गवरननस बार के ही काफ पूरी साजिस सी और बेनकाब हो चुकी सी ते जदो पंचायत दा चोन होया ते फिर वीर सिंग नहीं अने सर पांच बनाता बीते तकरीबन दो टाई सालां दे विच इस पिंड़ दे विच बहुत काम होया है एक एनराई दी मदद देनाल चार लाखर पे दी जड़ी मदद अनरा नो दित्ती गे ते बाद दे विच एनरा ने पिंड़ दे विच इंटर लॉकिंग टाईल्स दी एक फैक्टरी ही बना ली और पिंड़ वाले आँ दी ही फैक्टरी आपड़ी फैक्टरी है ते एस सारी चीजा नो मैनेज करन दे विच वीर सिंग दी पूमिका सी हो रहे सी या पंचैती मेंबर ही उना नो लोट खुछ उट करके खापी जान दे सान ओ सारा पैसा सही तरी किनल चैनलाइस होके हुन पिंड़ खोसा कोटला विच लग रहे है ते ताजा जड़ी है ते तस्वीरां ते वीडियोज मैनों वीर सिंग वलनों पेजएगे उस द जी दी कहाणी है लेकिन इस दे विच किड़ी वड़ी साजिश सी जिस दे तहत की उसनों फसाया गया जदो वीर सिंग जेल तो बाद आन देने ते जदो उस तो बाद एलेक्शन लाड़ देने सरपांच बांदेने मैं जादा उना देना रापता नहीं रख पाया लेकिन ज जिस दे उत्ते की बलतकार देने गंबीर दूशन संट जो की नजरा नहीं मला पारे है ऐसी लोका देनाल समाज देनाल उदो हीन पावना देनाल वेख्या जारे है ऐसी पिंड विच भी करदे अंदर भी बाहर भी जेल दे विच भी एक रिपोर्ट या एक मीडिय दे परसा जानता है आज तक वो सरपांच है ते पिंड दे विकास ते पलाई दे जड़े कार जया उना विच रुज्या होया है एक बहुत ही तसली देन वाली संतुष्टी देन वाली एक ख़बर सी सरकारा ने वड़े-वड़े दारेता कायम कारते इंस्सिचूशन गार्जन आफ ग जानता है ते पिछे दी जी को सच्चाई फरोलन दी कोशिश करना चाहे ता करें लेकिन कोई असर नहीं होया लेकिन अपने आप लाई दे के फिर मोगा पुलिस ने अपना काम किता ते मोगा पुलिस दी जड़ी तफ्तीश उस तो बाद होई वह बहुत सही तफ्तीश ही इ पिंड दे भी चाहे जो विकास का रहा है जो भी आची डेवलेप्पेंट दी है तस्वीरां देख देए है या वो मोरा मनजर वेख देए है वेख देए है आज तो तिन साल पहला इस शक्स जेल दे विच बैठा सी अपनी बेल नहीं जतन कार रहा है असी हाई कोट दे पिंड दे विच इंटर लॉकिंग टैस दी फैक्टरी बान चुकी है स्कूला दी बिल्डिंगा दे विच होर वादा किता जा चुका है गलिया नालियां पक्के करें जान दा जड़ा सिलसला है ओ चंगे तरीके ना चलदा पहा है आना ले सरपंची दे लेक्शना दे विच वीर सिंग ने चोण नहीं लाड़ना हो कह रहे सी वी मैं हून मैं ता लोका नो नौजवान हून दुखाना सी वी जे पंचायत चाहे या सरपंच चाहे ता किनला काम कीता जा सकता है इस दी कि मिसाल स्थापत करने सी जो कारती लेकिन तेनिया चार साला दी जिड़ी दिवर्तन या एन्ने उतार चड़ा भी आ सकते ने इस दिन आली जड़ा बड़ा इशू असी इस रिपोर्ट दे जरिए उजागर किता सी ओसी हनी ट्रैप दा ऐसे बहुत से स्कैंडल्स है गे ने जिना दे जरिए लोका नो फसाया जान दा है लोका नो ब्लैक मेल किता जा निकली ते मैं हरान सी या आज भी हरान हुनना है भी एड़े वड़े पदर ते जड़ा गोरखतन दा है हनी ट्रैप या सेक्स कैंडल्स लोका नो फसा के उना नो ब्लैक मेल करन दा गोरखतन दा जारी है तो आस करते हैं उमीद करते हैं कि आना ले समय दे विच ए चीज पई हुनी है जदो इस किसम दे जड़े स्कैंडल्स एक्सपोस हुन दे ने जड़न दा परदा फास हुन दा ता फिर ए हरकतां विच इन्वाल लोका नो भी पता लगदा भी सेर नो सवा से टक करी सगदा है तो इस केस दे विच सवा सेरता सी वीर सिंग दा बेटा वीर जड़न रेर नहीं दे नहीं होते असले जड़ी गेम है विर परताफ ने खेड़ी ते उस महिला देना खेड़ी रोग संप्षै करणागती आज धैख रहाए दे मौके ते लेके हाजर होंदार आँगा, रितेश लखी अन्प्लक देना जोटे रो, बहुत बहुत तानवाद,